Hello everyone, very very good morning. So आप सभी कैसे हो? आप सबका न्यू ब्लॉग में welcome है। सो फ्रेंड्स, न्यू ब्लॉग की शुरुआत हो चुकी है। तो आज मैंने न्यू ब्लॉग की शुरुआत एकदम मॉर्निंग से कर दी है। तो मैं चाय पीने के बाद अपना वॉशिंग मशीन साफ़ करने आई हूँ। चाय पी चुकी हूँ, अभी झाड़ू हो गया है, पोंछा नहीं हुआ है, कुछ का कुछ कुछ काम हो गए हैं मतलब मेरे। और अब कर लेती हूँ वॉशिंग मशीन, क्योंकि वॉशिंग मशीन इतना गंदा पड़ा है। चलो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। और ये डुग्गू है, बार बार मेरे पीछे पड़ा रहता है। छुट्टियाँ क्या बच्चों की हो गई हैं और बहुत परेशान करते हैं, इनकी तो कभी छुट्टियाँ ही नहीं हुआ करें। तो यहाँ देखो, मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कितना वॉशिंग मशीन गंदा पड़ा हुआ है। कम से कम एक महीना हो गया जब से ये साफ़ नहीं हुआ है। कपड़े कल धुले थे इसमें, तो पानी तक अभी तक साफ़ नहीं किया है। तो जगह नहीं है, इसका पाइप नहीं है, इसलिए गुस्सा आता है कहाँ निकालूँ। बाथरूम थोड़ा ऊंचा है तो बाथरूम में इसका पानी जा नहीं पाता है। तो इसको वॉशिंग मशीन को सही जगह पे सेट करने की सोच रही थी कि कपड़ा धोने के बाद कपड़ा धोने के बाद पानी तुरंत निकाल दिया करूँ। तो यहाँ पानी रखा रहता है, कभी कोई कभी कोई रखा छोड़ देता है और बंद करके रख देते हैं। खुला रखा हो तो स्मेल आए तो साफ़ भी कर दें, अब बंद बंद करके रख देते हैं, क्या किसी को पता। मैं भी धोती हूँ, सासू माँ भी धोती हैं कपड़े, कभी कभी हस्बैंड भी धो लेते हैं। और ये, ये इतनी गंदी कैसे हो गई? तो वो मैं तबीयत ख़राब थी, पंद्रह बीस दिन तो मेरी तबीयत ही ख़राब रही थी, तो हस्बैंड ने कपड़े धोए थे। अब वो पता है जेंट्स लोग तो साफ़ सफाई नहीं करते, बस कपड़े धो दिए और ऐसे ही छोड़ दिया मशीन को। तो यहाँ वॉशिंग मशीन मेरा बहुत ही गंदा हो गया, छूटने में भी बहुत प्रॉब्लम आ रहा था और मतलब बहुत दिक्कत आ रहा था, बहुत ज़्यादा गंदगी जम गई थी। और जो जूना होता है वो भी नहीं मिल रहा था। फिर मैंने ये निरमा पाउडर की पॉलीथीन ली थी और निरमा डाल दिया इसमें, निरमा पाउडर, और उसको साफ़ करी तो वैसे साफ़ हो गया था, लेकिन बहुत गंदगी निकली थी। और जो लेज़म है ना, जो पाइप, वो साफ़ नहीं किया मैंने, ऐसे ही पानी डाल के खलखला दिया क्योंकि उसमें गंदगी जम गई। और पीछे से कपड़े ठीक करना ही मैं भूल गई और साफ़ सफाई में ध्यान ही नहीं रहता है। और भाई कितनी सर्दी है और न्यू साल मतलब 2024 स्टार्ट हो गई है। और कुछ नए नए टॉपिक बताइएगा दोस्तों, किस टाइप के ब्लॉग बनाऊं, किस टाइप के कैसे रहे और आप लोगों की न्यू ईयर कैसी रही। तो यहाँ चलो मेरी रगड़ रगड़ के मैंने वॉशिंग मशीन अपनी साफ़ करी ली और मुझे ही साफ़ करनी थी, आज नहीं तो कल। तो आज मैं मतलब सोने के बाद, मतलब उठने के बाद, मैं कह रही सोने के बाद, उठने के बाद मैं डायरेक्ट इसी में लगी। अगर दोपहर के लिए छोड़ देती ना तो मेरा वॉशिंग मशीन साफ़ नहीं होता, क्योंकि दोपहर में इतने सारे काम होते हैं कि टाइम ही नहीं मिलता है, सारे कामों में लग जाते हैं अपन और इसका इसको भूल ही जाते हैं। ये सोचते हैं कि ये काम बाद का है, cleaning का तो बाद में कर लेंगे ना।
तो यहाँ वॉशिंग मशीन को मैंने अच्छे से रगड़ दिया है और डुगू करता है परेशान। जब बच्चों की छुट्टियाँ हो जाती हैं, दस दिन की छुट्टियाँ हो गई हैं सर्दियों की, तो बच्चे घर वीडियो देख के चले जाते हैं बट लाइक नहीं करते हैं। मैंने देखा है क्योंकि मेरे।